हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं इंग्लिश के लेटर ए की। इससे पहले भी मैं कुछ वीडियोस बना चुका हूं जिसमें मैंने आपको कुछ खास चिन्हों के बारे में बताया था, जैसे अगर हथेली पर चंद्रमा का चिन्ह बन रहा हो, कुछ रेखाओं के जुड़ने से ऐसे चिन्ह बनते हैं जिनकी अपनी खास अहमियत रहती है। जैसे हमारी हथेली में इन तीन रेखाओं से जो हमारी हार्ट लाइन, माइंड लाइन है और लाइफ लाइन है, इनसे एम का चिन्ह बनता है। काफ़ी भाग्यशाली चिन्ह इसको भी माना जाता है। और इसी तरह से ए का चिन्ह भी बनता है। ए का चिन्ह कहाँ पर बनता है आपको बताना चाहूँगा। जैसे हमारी यह रेखा है जो इसको हम लाइफ लाइन कहते हैं, एक पूरी गुलाई में चलती हुई लाइफ लाइन चलती है जो हमारे शुक्र माउंट को कवर करती है, और इसके साथ जुड़कर एक लाइन हथेली के आर पार निकलती है जो दूसरी तरफ को चलती है, इसको कहा जाता है माइंड लाइन। जब इन दोनों रेखाओं के बीच में एक रेखा अगर जुड़ जाए तो यह बन जाता है ए का चिन्ह, जैसा आप अपने स्क्रीन के ऊपर भी देख सकते हैं। इस तरह का चिन्ह होना भी काफ़ी भाग्यशाली माना जाता है। और यह चिन्ह तीन तरीके से बनता है, तीनों के बारे में आपको यहाँ पर डिस्क्राइब करूंगा वन बाय वन। सबसे पहले जब ए का चिन्ह जो बनता है, जो बिल्कुल हमारी जो यह लाइफ लाइन है इससे ऊपर की तरफ एक रेखा निकलकर यहाँ शनि माउंट के नीचे तक पहुंचे, जो एक ए का चिन्ह बनाए, तो यह रेखा हमारी लाइफ लाइन से जुड़कर निकल रही है और शनि माउंट तक अगर पहुंच रही है तो यह एक भाग्य रेखा रहेगी। और जिनके हाथ में इस तरह क्लियर भाग्य रेखा होती है वो काफ़ी भाग्यशाली होते हैं। अब जब ए के चिन्ह की हम बात कर रहे हैं तो क्या होगा, एक कंप्लीट एक पतली हमारे हाथ में लाइन होगी लाइफ लाइन, और इसी तरह से एक निर्दोष और पतली लाइन होगी जो माइंड लाइन है। ये दोनों रेखाएं अगर बिल्कुल क्लियर हैं और एक भाग्य रेखा इस उंगली के नीचे तक यहाँ से लाइफ लाइन से जुड़कर निकल रही है और एक चिन्ह बना रही है, तो ऐसे व्यक्ति की लाइफ 36 के आसपास की एज में बहुत अच्छी हो जाएगी। यानी कि ऐसे व्यक्ति का भाग्य उदय होगा अराउंड 36 की एज में, क्योंकि यह जो रेखा रहेगी लगभग इस आ, हमारे लाइफ लाइन के इस पॉइंट से जो अराउंड 36 के आसपास बनता है, यहां से ऊपर की तरफ बढ़ेगी। तो अगर किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह का चिन्ह बन रहा है जो ए का चिन्ह बना रही है रेखा, और ऐसे व्यक्ति को अचानक अपनी लाइफ में राइज देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छी लक व्यक्ति की हो जाएगी और धनवान होना शुरू हो जाएगा ऐसा व्यक्ति 36 की एज के बाद। अब बात करते हैं अगर ये ए का चिन्ह थोड़ी सी टेढ़ी लाइन से बन रहा है, यानी कि यह जो फिंगर है जो हमारी सूर्य फिंगर है, लाइफ लाइन से एक रेखा निकल कर सूर्य फिंगर की तरफ आ रही है और वो हमारी माइंड लाइन को भी काट रही है और एक प्रॉपर ए का चिन्ह बना रही है, ऐसी रेखा भी बहुत भाग्यशाली होती है। यह पहले वाली रेखा से भी ज़्यादा भाग्यशाली है, पहले वाले ए के चिन्ह से भी ज़्यादा अच्छी है। इसका रीज़न यह है कि यह रेखा आपको धनवान बनाने के साथ साथ फेम भी दिलवाएगी, क्योंकि यह जो माउंट है सूर्य माउंट कहलाता है और सूर्य माउंट के नीचे तक जब रेखा पहुंचती है तो ऐसी रेखा व्यक्ति को प्रसिद्धि दिलवाती है। और यह जो ए का चिन्ह बनेगा कंप्लीट बन रहा है, कोई भी इसमें फॉल्ट नहीं है, कोई आइलैंड का चिन्ह नहीं है, तो यह ऐसा व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होगा और ऐसा व्यक्ति पॉलिटिक्स के फील्ड में भी काफ़ी नाम कमा सकता है। अब बात करते हैं इसी आकृति के एक और फॉर्मेट की, यानी अगर ए का जो चिन्ह है वो काफ़ी चौड़ा बन रहा है, क्या होगा, हमारी जो लाइफ लाइन है वो बिल्कुल कंप्लीट रहेगी और जो माइंड लाइन है ये भी हथेली के दूसरी तरफ जाएगी। लेकिन जो इस ए के चिन्ह को बनाने वाली जो बीच वाली रेखा है वो लाइफ लाइन से शुरू होकर इस फिंगर के नीचे तरफ आएगी, यानी कि टेढ़ी लाइन चलेगी और यहां तक पहुंच जाएगी बुध माउंट तक। ऐसी रेखा अगर कंप्लीट है और यह हमारे जो माइंड लाइन की रेखा को भी काट कर आगे पहुंच रही है और इस मरकरी माउंट के नीचे तक पहुंच रही है, तो ऐसे व्यक्ति एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं, बहुत बड़े बिजनेसमैन बन सकते हैं, क्योंकि इस लाइन को मरकरी लाइन कहा जाता है और यह मरकरी लाइन की हेल्प से ए का चिन्ह, ए की आकृति आपके हाथ में बन रही है। और इस तरह की आकृति बनने से आपका माइंड तो शार्प होगा, क्योंकि इस आकृति को पूरा करने के लिए माइंड लाइन का लंबा होना बहुत ज़रूरी है और इस आकृति को पूरा करने के लिए एक अच्छी मरकरी लाइन का होना भी ज़रूरी है। तो ये तीनों रेखाएं अगर बहुत अच्छी हैं आपके हाथ में और एक कंप्लीट ए का साइन बन रहा है तो यकीन मानिए बहुत भाग्यशाली हैं और यह रेखा आपको बिजनेस के मामले में बहुत लकी बनाती है। आप किसी न किसी तरह का बिजनेस ज़रूर करोगे और उस बिजनेस में खूब तरक्की भी पालोगे। तो दोस्तों यह कुछ रिजल्ट्स थे ए का साइन बनने के, जिस तरह से अलग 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 चिन्हों के अपने अपने मीनिंग होते हैं, जिस तरह से एम के चिन्ह वाला व्यक्ति भी बहुत भाग्यशाली होता है, जिन लोगों के हाथ में कंप्लीट ए का साइन बनता है, जैसा आपने इस वीडियो में फोटोग्राफ्स में देखा है, अगर ऐसा चिन्ह आपके हाथ में भी बनता है तो आपको सेलिब्रेट करना चाहिए, क्योंकि आप बहुत भाग्यशाली हो और आप अपनी मेहनत के बलबूते पर और अपने भाग्य के बलबूते पर लाइफ में काफ़ी अच्छी तरक्की पा लोगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें। वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।